नमस्कार, मैं प्रिया, पटना न्यूज में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं Patna की ग्यारह फटाफट खबरों को। Ganga को साफ सुथरा रखने का दिया गया संदेश। देश भर में Namami Gange द्वारा चलाए जा रहे अभियान के अंतर्गत Ganga नदी को साफ रखने के लिए खास मुहिम चलाई जा रही है। इसी के तहत अभियान के अंतर्गत मंगलवार को एक विशेष जन जागरूकता अभियान का आयोजन किया गया। Bihar Diwas के उपलक्ष्य में Patna के Digha Ghat पर कार्यक्रम की शुरुआत वार्ड पार्षद Chhathia Devi और Renu Devi ने की। वहीं इसको लेकर Namami Gange योजना के public outreach project director Sahil Sinha ने केंद्र और राज्य सरकार की कई महत्वपूर्ण योजनाओं पर प्रकाश भी इस दौरान डाला। इसके साथ ही अगर हम आगे बात करें तो उन्होंने बताया कि इस कार्यक्रम के तहत हम Ganga जैसी धरोहर को संजोने का प्रयास लोगों को जागरूक करके कर रहे हैं। Patna के Mahaveer Heart Hospital में अब गरीब करवा सकेंगे heart surgery. बीते दिन Bihar Diwas के मौके पर Mahaveer Heart Hospital में heart surgery के मरीजों को भी आयुष्मान भारत योजना का लाभ देने की घोषणा की गई, जो कि Patna के civil surgeon doctor Vibha Singh ने दी। साथ ही इस दौरान उन्होंने कहा कि इस योजना के तहत सूचीबद्ध हो जाने के बाद गरीब लोग इस अस्पताल में heart surgery करवा पाएंगे। इसके साथ ही उन्होंने कहा है कि आयुष्मान भारत कार्यक्रम का शुभारंभ तेईस सितंबर दो हज़ार अठारह को हुआ था। ये विश्व की सबसे बड़ी स्वास्थ्य बीमा योजना कार्यक्रम है। उन्होंने कहा कि Patna जिले में कुल तीन लाख बाईस हजार छियासी लोगों को आयुष्मान कार्ड प्रदान कर सरकारी और निजी सूचीबद्ध अस्पतालों में उनसठ हजार छह सौ पंचानवे लोगों का चिकित्सा किया गया है। IGIMS में किराए पर उपलब्ध होगी एम्बुलेंस सेवा। अब राजधानी Patna वासियों के मरीजों को एम्बुलेंस के लिए परेशान होने की जरूरत नहीं होगी, क्योंकि IGIMS के मरीजों के लिए आज से किराए पर एम्बुलेंस सेवा उपलब्ध होगी। हालांकि ध्यान देने वाली बात यह है कि उन्हें इसके लिए बारह रुपए प्रति किलोमीटर का शुल्क चुकाना होगा। ऐसा करने के साथ ही वो इसे राज्य के किसी भी शहर में ले जा सकेंगे। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि एक महीने पहले मरीजों के लिए IGIMS को एनटीपीसी से चार एसी एम्बुलेंस दिए गए थे। अस्पताल प्रशासन इसे अब बुधवार से मरीजों को किराए पर उपलब्ध करवाएगा। सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट के लिए जमीन की बाधा होगी खत्म। सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट के लिए जमीन संबंधी गतिरोध को जल्द दूर किया जाएगा। ये सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट मुजफ्फरपुर और बिहार शरीफ नगर निगम के अंतर्गत बनाई जा रही है। इसको लेकर उप मुख्यमंत्री सह नगर विकास एवं आवास मंत्री तारकिशोर प्रसाद ने राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग और नगर विकास एवं आवास विभाग के अधिकारियों के साथ मंगलवार को बैठक की। इस दौरान ही उन्होंने कहा है कि मुजफ्फरपुर और बिहार शरीफ में सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट परियोजना का क्रियान्वयन बुडको के माध्यम से कराया जाना है। दोनों शहरों के सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट के लिए संबंधित जिला से प्राप्त प्रस्ताव में अंकित की गई भूमि विहित प्रावधान के अनुरूप समुचित नहीं है। Hemant Trophy के लिए जल्द ही होगी फाइनल टीम की घोषणा। Hemant Trophy के लिए ट्रायल मैच होने के बाद फाइनल लिस्ट बनाया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, ये मैच जहानाबाद में खेला जाना है। मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार Patna जिला क्रिकेट संघ का पहला मुकाबला सत्ताईस मार्च होगा। इस ट्रायल मैच के बाद फाइनल टीम की घोषणा की जाएगी। चुने गए नामों का चयन चेयरमैन नागेंद्र रस्तोगी, करने वाले हैं और सदस्य रणधीर कुमार और शशि भूषण की देखरेख में किया गया है। 24 और 25 मार्च को Patna सिटी के मनोज कामलिया स्टेडियम में सुबह साढ़े आठ बजे से खिलाड़ियों को बुलाया गया है, जिसके बाद ही अब ट्रायल मैच दो टीमों के बीच होगा। Patna में जनप्रतिनिधियों के खिलाफ सबसे ज्यादा इतने मामले लंबित। Patna सिविल कोर्ट में जनप्रतिनिधियों के खिलाफ सबसे ज्यादा 102 केस लंबित है। सबसे कम एक केस जहानाबाद सिविल कोर्ट में लंबित है। पिछले बयालीस वर्षों से जनप्रतिनिधियों के खिलाफ दर्ज मुकदमे अब तक सुनवाई के लिए निचली अदालत में लंबित है। वहीं गया कोर्ट में चौंतीस तो मुजफ्फरपुर कोर्ट में इकतीस केस लंबित है। सिवान कोर्ट में तीस तो कटिहार, रोहतास, बेगूसराय, बक्सर, खगड़िया, आरा में बाईस बाईस केस लंबित है। भागलपुर, मोतिहारी, छपरा, पूर्णिया में अट्ठारह अट्ठारह मामले हैं तो नवादा में पंद्रह मामले लंबित है। कई ऐसे मामले हैं जो उन्नीस सौ तिरानवे में दर्ज मुकदमों में अब तक साक्ष्य के लिए लंबित चल रहे हैं, तो उन्नीस सौ इक्यानवे में दर्ज मुकदमों में अभियुक्त की गवाही नहीं हो सकी है। बिहार सचिवालय बैडमिंटन टीम की हुई घोषणा। बीते दिन बिहार सचिवालय बैडमिंटन टीम की घोषणा कर दी गई, जो कि कला, संस्कृत और युवा विभाग के निदेशक विनोद सिंह गुंजियाल के नेतृत्व में की गई। बिहार सचिवालय स्पोर्ट्स फाउंडेशन के संयोजक बलराम प्रसाद ने इसकी जानकारी साझा कर दी है, जिसके तहत ही उन्होंने बताया कि आगामी चौबीस से तीस मार्च तक हरियाणा के पंचकुला में central civil services cultural and sports board यानी कि नई दिल्ली के तत्वावधान में आयोजित होने वाली all India civil services badminton प्रतियोगिता में ये टीम हिस्सा लेगी। वहीं टीम का मनोबल बढ़ाने के लिए टीम को बिहार सचिवालय स्पोर्ट्स फाउंडेशन के अध्यक्ष आमिर सुबहानी, उपाध्यक्ष डॉक्टर एस सिद्धार्थ, सचिव बल बाला मुरुगन डी ने शुभकामनाएं दी है। जापानी फिल्मों को देखकर खुश हुए फिल्मी प्रेमी। बीते दिन राजधानी Patna के कालिदास रंगालय में जापान के कॉन्सुलेट जनरल के कोलकाता केंद्र, जापान फाउंडेशन और सिने सोसाइटी Patna, साथ ही साथ बिहार आर्ट थिएटर के संयुक्त तत्वावधान में ओशन और वेयर I belong film को दिखाया गया। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि भारत जापान के मैत्री संबंध के सत्तर साल पूरे होने पर दो दिवसीय जापानी फिल्म महोत्सव के पहले दिन दो फिल्मों का प्रदर्शन हुआ। ज्ञात हो वर्ष दो हज़ार सत्रह में रिलीज हुई इस फिल्म आशा नोमानी की लिखी कहानी को शिंजी अजुमा ने निर्देशित किया है। दोनों फिल्मों में जापानी संस्कृति का खूब चित्रण दिखा। पूर्व में जापान के कॉन्सुलेट जनरल रिसा तमुरा ने दो दिवसीय फिल्म फेस्टिवल का उद्घाटन भी किया। डाटा एंट्री ऑपरेटर के मकान में हुई लाखों की चोरी। बिहार में इन दिनों चोरी की कई वारदात हो रही है और राजधानी Patna में तो मामले हर दिन के साथ लगातार बढ़ते ही जा रहे हैं। इसी बीच बीते दिन राजधानी Patna के डेटा एंट्री ऑपरेटर के मकान से लाखों की चोरी हो गई। मिली जानकारी के अनुसार गर्दनीबाग थाना क्षेत्र के सरस्ताबाद में सचिवालय में कार्यरत data entry operator Rajesh Kumar के बंद मकान को चोरों ने खंगाल दिया। दो कमरों और चार अलमारी का ताला तोड़कर चोर उसमें से रखे करीब सात लाख के सोने और गहने को चुरा कर ले गए, जबकि चांदी के जेवरों को छुआ तक नहीं। घटना के वक्त राजेश कुमार परिवार सहित अपने ससुराल छपरा गए थे। सूचना के बाद वो छपरा से परिवार सहित Patna के लिए चल दिए हैं। वहीं पुलिस मामले की जांच कर रही है। Patna में कोरोना के आए सबसे ज्यादा मामले। राजधानी Patna में कोरोना के मामलों में हालांकि गिरावट जारी है, लेकिन बिहार में भी कोरोना के मामले कम आ रहे हैं। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार बिहार में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में कुल मिलाकर 9 मरीजों की पुष्टि हुई, जिसमें Patna में सबसे ज्यादा मामले सामने आए हैं। वहीं एक्टिव मरीजों की अगर हम पहले बात करें तो ये सैंतीस पर पहुंच गई है और Patna में आए कोरोना संक्रमितों की बात करें तो सबसे ज्यादा पांच मरीजों की पुष्टि Patna में हुई है।
अब आइए जानते हैं सराफा बाजार और पेट्रोल डीजल के क्या थे भाव। अगर हम सराफा बाजार की बात करें तो सोने का भाव 22 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम सैंतालीस हजार आठ सौ बीस रुपए है। वहीं 24 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम बावन हजार एक सौ सत्तर रुपए है। इसके साथ ही अगर हम चांदी की बात करें तो चांदी का भाव प्रति किलो अड़सठ हजार नौ सौ रुपए है। इसके साथ ही राजधानी Patna में पेट्रोल की कीमत एक सौ सात दशमलव पाँच पाँच रुपए प्रति लीटर और डीजल के दाम बानवे दशमलव छह नौ रुपए प्रति लीटर है। वहीं अगर आज हम तापमान की बात करें तो अधिकतम सैंतीस डिग्री सेल्सियस है, वहीं न्यूनतम बीस डिग्री सेल्सियस है। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार शिक्षा के लिहाज से Patna का सबसे बेहतरीन स्कूल कौन सा है? अपने जवाब में कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। राजधानी Patna की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।